as a legislator मेरे मन में जरहाबी confusion नहीं था कि 14-79 या नहीं हटानी चाहिए नहीं ह待ाइ मैं पवनली मानता हूं कि दारा 370 से देश का बला नहीं हुआ कस्मीर का बला नहीं हुआ बहुत पहले हटनी चाहिए थी ول मुर्प नहीं मेरे में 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 जरहाबी confusion नहीं है कि धारा 370 के बाद क्या होगा मैं निश्चित रूप से मानता हूँ कि धारा 370 हटने के बाद कस्मीर के अंदर आतनकवाद की समापती होगी और कस्मीर विकास के रास्ते पे आगे बढ़ जाएगा कर दो